तो बिल्कुल देखिए आपको इतना फाइदा मिला है और बहुत खुशी होती है दर्श को हमें ये सुनके ये जानके कि जो नुसके आपको हकीम साहब बताते हैं वो आपको रोगमुक्त बनाने के सासत आपके मुँपर एक मुस्कान आ जाती है कि हाँ यही वो ट्रीट्में पानीपत से स्वागत है आपका नमस्कार मेडम जी नमस्कार मेरा स्वाल है मेरे पतिगड डाकूत ते वर गिर गे थे वह आर्मी में है और उस दिन अमने स्वाल किया था लेकिन आपने जवाब बता आथा टीवी में कुछ खराबी हो गी थी इस वजय से अंचुन निपाय और उनके एक गुटने में दरद रहता है कट-कट की भी आ जाती है ठोड़ी सुजन भी आ जाती दवाई खाते हैं तो आराम हो जाता है फिर वही शिकायत फिर शुरू हो जाती है एक साल हो गया अच्छा वो फौज में है या रिटायर हो गया कितनी उमर है उनकी उती सेटाली सेटाली साल है फोज में है फिर इटायर होने वाले है जुलाई में टीक है ठीक है अच्छ देखिए आप लिख लें देखिए उनको आपको देना है गांद स्याण स्या हम कहते हैं अपनी भाशा में इसे आसान भाशा में काला गौन कहते है ये फाजियों के भी बड़ा काम आता है क्योंकि फाज में जो ट्रेनिंग होती है उस वक्त तो पता ने चलता लेकिन बाद में बड़ी तकलिफ होती है बढ़ापे में तो गौन सिया यानि काला गौन अस है जायके में कड़वा होता है लेकिन इसकी जगा लोग ऐलवा दे देते कोई कुछ दे देता है कोई कुछ देता है यह ऐलवा नहीं है यह कोई और गॉंद नहीं एक अलग टाइप का गॉंद है जो अगर आपको असली मिल गया तो पंद्रह सोला रुपए रोस का इलाज है एक गिराम रोजाना खाना होता है अधा गिराम सुबह अधा गिराम शाम और फाइदा यह प्माज साथ दिन बात करता है लेकिन यह रोग की जड़ पर काम करता है अभी आप टीवी देख रहे थे तो एक त्यागी जी का फोन आया था किस कदर उनकी पत्नी को फाइदा हो जिसको भी असली मिल गया उसको रोग मुक्त होना मुमकिन है असली देना आपकी जिम्मेदारी अधा अधा गिराम दिन में दो बार किला है तो गिराम भी असली मिल गया तो फाइदा होना मुमकिन है तो दर्श को देखिए जो भी रॉम माटीरियल आप लोग उसको हकीम सा तो हकीम साफ की कंपनी से मंगवा सकते हैं हेलप लाइन नंबर पे कॉल करके अगर मार्केट में आपको कहीं भी कोई भी रॉम माटीरियल दिखता है चाहे वह गौन सिया हो गौन मौरिंगा हो जैतुन का सिरका हो ऐलोवेरा का सिरका हो या फिर जैतुन का नमक हो कलॉन जी का नमक हो तमाम ये रॉम माटीरियल अगर कहीं भी आपको मार्केट में मिलते हैं सबसे पहले क्वेरी कर लीजे हेलप लाइन नंबर पे कॉल करके कि जो आपके पास रॉम माटीरियल है क्या ये असली है या नकली है बिना पहचान किये आप लोग इसका सेवन बिलकुल मत क्योंकि अगर आप लोग इसका सेवन करेंगे तो कहीं न कहीं आपको साइड एफेक्ट हो सकते हैं अगर वो नकली हुआ इसलिए मैं बार बार आप लोगों से दर्श को कहती हूं कि कॉपे पैन लेके बैठिये एक एक बात को नोट डाउन कर लीजे कारिकरम में कॉल नहीं कर सकते हैं हकीम साब आप जो गौन सिया का जिकर यहां पर करते हैं जो कि हर एक ऐसे व्यक्ति को मतलब अपने पैरों पे खड़ा कर देता है जो कि ना तो चल पाता था डर्द से दिन रात वो लड़ता रहता था और किसी ना किसी और का सहरा लेके उसे उठना पड़ता था गौन सिया का इस्तेमाल एक क्वांटिटी में करना क्यूं जरूरी है क्योंकि अगर इसका अत्यधिक सेवन कर लिया जाए क्या उसका नुक्सान भी हो सकता है दीके गौन सिया टो एक ऐसा रो मैटेरियल है जो बहुत तेज है बलकुल लेकिन लेकिन कभी हम मेर्दी ज्यादा यूश करो यह वह भी नुक्सान दे सकती है नमक भी ज्यादा नुक्सान दे सकता है ब्लड प्रेशर बढ़ा सकता है बिलकुर हर चीज नुकसान दे जाती पानी भी नुकसान दे सकता है अगर हज से ज़्यादा खा लिए जाए खाना भी नुकसान दे सकता है तो क्योंकि ये तो दवा का मामला एक राव मैटेरियल है काश पूरे हिंदुस्तान को असली मिल जाए लोग नकली बहुत देर है और दुबई में इसकी बड़ी जरूरत है खाड़ी के मुलकों में अमेरिका तक इसकी डिवांड है असली की पहचान जिनको है उन लोगों को फाइदा होना मुम्किन है स्वागत है हकीम साब बहुत धन्याद आपका हकीम साब बात करूं अगर मैं जैतुन के सिर्के को ले इतना फाइदमन हो रहा है जो शुगर के पेशेंट है उनको तो यह राहत दे ही रहा है उनकी शुगर कंट्रोल भी हो रही है और साथी साथ जो रोगी नहीं है उनके लिए भी बहुत लाब दे रहा है हाँ दिखी कुछ चीजें ऐसी हैं जो आम तोर पर लोग नहीं जानते जी और उनका परिचे में नहीं करा रहा है बिलकुल जैसे गौंट सिया जी जी सफेद गौन मोरिंगा और आने वाले वरक्त में भी बहुत सारी चीजें मैं नहीं परिचे करा हूंग बिलकुल परिच तो आने वाले वक्त में भी में बहुत सारी नई चीज़ है जो आम तर पर लोग दवावाले और हकीम भी नहीं जानते लेकिन उन पर सबसे पहले रिसर्च होती है किस चीज़ के लिए कितना फायदा करते हैं जब हजारों लाखों लोग पर इनका अनुभाव कर लेते हैं तो फिर पब्लिक कर देते हैं कि ये चीज़ अगर इतनी मिगदार में ली जाए तो लोगों को फायदा हो सकता है तो फिर क्योंकि मेरे साथ वीवर्स हैं एंजस्तान के 80% लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो फिर फायदा उठाते हैं पिर तो आप देखते ही हैं कि कितनी feedback calls आती हैं कितने लोगों को फायदा होता है लेकिन मैं बस एक ही बात से दुखी हूँ कि जब मैं कोई चीज बताता हूँ तो वो मार्केट में असली होती है लेकिन जब मैं बताने लगता हूँ और लोगों लेने लगते हैं तो फिर लोग नकली देना शुरू कर देते हैं तो बिलकुदर्श को देखिए इस चीज से तो आप लोगों को सावधान रहना होगा कि जो कीमती रॉम मteर्यल आप लोगों को हकीम सहाब बताते हैं वो ना सिर्फ आप लोगों के किसी भी रोग को जर से खत्म कर सकते हैं बलकि आप लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं क्या वाके में ये मतलब ऐसा एक ट्रीटमेंट है कि हमें बड़े से बड़े रोग से निजात मिल सकती है बिलकुल दर्श को यकीन मानिये अपने अनु अपने जी हरियाना से स्वागत है आपका नमस्कार जी मेरे मेडम दो सवाल है जी बोलिए एक तो मेरे जी इसमें प्रॉबलम है अधिक यह पाई पर जी तो चिंट्यों यह बता रहे हैं जी दूसरा फिर एक मेरी मैडम के हैं वह बाल बाल जड़ते हैं मुझ पर गाले-का हाँ भाई देखिए एक तो आपके लिए यसा वेस्टन टॉइलेट बहुत जरूरी है नहीं है तो सबसे पहले वो लगवाए है कुर्सी वाला शोचाल है नहीं तो आपको बार बार फाइदा होगा बार बार वो ही हो जाएगा यह कोई मामूली परिशानी नहीं है हमारे ज को देशी टॉइलेट में नहीं जाना है देशी में जाना है अपरी ज़रूरत के लिए यह दवा से भी ज़्याद जरूरी हो सकता है आप बगएर दवा के ठीक हो जाए अगर यह घर में हो तो आप यकीन करें तो नहीं है तो लगवाले और रहीं दो गौन बता रहा हूँ एक आपकी पत्नी के लिए और एक आपके लिए याद रखना कि आपके लिए गौन सिया है अभी पर जिसका जिकर करा था काला गौन यह असली लेना जरूरी है आधा गिराम सुबा आधा गिराम शाम लीजे सो गिराम भी मिल गया तो आपके रोक के लिए काफी होना अंग्रेजी दवा भी ले सकते हैं इसके साथ ये रोक की जड़ पर काम करता है अधा अधा ग्राम सुबा नाश्टे के बाद और रात टो क्षाने के बाद लें पंदरा सोला रुपे रोज का इलाज है द्निया का सस्ता इलाज आधा ग्राम सुबा अधा ग्राम शाम खाएं लेकिन असली लेना जरूरी है, काला गॉंद भी कहते हैं, गॉंद सिया भी कहते हैं, नकली भरा पड़ा है, नेट पर भी बहुत नकली डाल दिया है लोगों ने, असली की पहचान आपको होनी चाहिए, आदा आदा ग्राम खाना, आपके लिए काफी अगर सौ ग्राम भी मिल जाता है तो, और आपकी पत्नी के लिए एक और गॉंद आता है, वो भी असली लें, गॉंद मॉरिंगा सफेद, इसमें भी लोगों ने नकली डाल लगा है, नेट पर, लाल ये पीला सा, ये सब को दे रहे हैं, और लोगों को फायदा नहीं हो रहा है, गॉंद मॉरिंगा स बालों के लिए और चेहरे के निशानों के लिए, छीपों के लिए, महासों के लिए, और जो बच्चे की हाइट निवर्ती, अंडर एज अगर वो लें, उनको भी फायदा होना मुम्किन है, अगले कॉलर हैं, बिजनौर से, निश्रा जी, स्वागत हैं आपका, अपका, अ मेरे बेटे को मैंने मंगवाए था, माजून आरकेर, तीन महीने हो गए, तर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपको अल्लाफात, अमर दराज करें, फायदा हो गया बच्चे को, जी, मेरे बेटे को बहुत फायदा, बहुत, अब कभी कवा है, जो कभी कवा जो उस है, कोड़ा सा शांसी हो जाती है, फोड़ा सा दमाता हो, बेरे लेटे को, बहुत फायदा है, और कोई सवाल है आपका, तो अभी कर लीजे, और मेरे सवाल ये है, मैने विन फियागोंड मंगवाया था, मुझे भी में नहीं मंगवाया, मुझे भी दावी महीने हो गए, मेरा बहुत मुझे बहुत आराम है, बहुत आराम. और तीसरा सवाल मेरा यह सा, मेरा चहरा जो बहुत मुर्गाया है, इस्क्लीन बहुत बेकार हो रही है, थोड़ी से नमी नमी जुर दी है, तो मेरे चहरे पर सवाब और गिलों लाने के लिए लिए कोई अच्छा मिक्षा हैंगे सबसे पहले तो आपने हमें खुश कर दिया, बच्चे को भी फाइदा, आपको भी फाइदा, और यह हमारा फाइदा के आपकी दूआ हमें मिल गई, देखिए, बच्चे को अभी छोड़ना नहीं, अगर कभी कभी होता, यह पांच महीने लेना चाहिए, पांचे मह आपको गौंसिया जब तक पूरा दर्द ना हो, चला जाए, वैसे तो जितना आपने हसिल किया होगा, उसी में फाइदा मुम्किन है, और वेस्टन टौालेट ज़रूर लगए वाले, ताके दुबारा से नहो, देशी टौालेट में बैठने से यह बार बार होता है, फिर आप मुझसे शिकायत मत करना, अब चेहरे के गलो शबाब और सिल्वटें और चीपें हो जाती है, अब मर्दों को तो कुछ नहीं है, लेकिन औरतों को सबसे ज़्यादा लगा अपने शबाब से होता है, मैं जानता हूँ, तो देखिए, गौन मौरिंगा सफेद भी असली ले, गौन मौरिंगा सफेद, असली लेना है, असली मिल गया, तो आपकी ये फाइदा भी मुम्किन है, एक ग्राम रोजाना, नारियल पानी मिला कर, दूद में मिला कर, या पानी में मिला कर, जैसे आपके हालाते, सब को फाइदा देता है, ये भगवान की ऐसी देन है, ज लोग मुझे बुड़ा ही नहीं मानते, मैं बताता हूँ, मैं सिक्स्टी प्लस हूँ, कोई यकीन ही नहीं करता, मैं क्या करूँ, बाल भी हैंगे मेरे, बालों के लिए बहुत अच्छा है, मेरे भी किने लगे थे बाल, मैं तो नारियल पानी मिला कर ये खाया, बुड़े आदमी के बाल जवानों से ज़्याद है, मेरे सारे यार दोस्तों के सारे टकले हो गए, और वो मानते नहीं मेरी बात, और आप मानिये, इसे इस्तेमाल करिए, और फायदा उठाईए, जो भी नुश्के से आपको फायदा हो, पूरे सब में पिर चलित कर दीजे, अपने द जाता जी, स्वागत है आपका, नमस्कार मेरम, जी नमस्कार, नमस्कार जी, आदाब जी, धन्यवाद, जी तुम हमने ना लसन वाला बनाया था, इसनों से निकाल के, इसने लसन जो हम ग्रेंट करके पास सकते हैं, और कितना पाईं? ठीके, ठीके, और कोई सवाल था नहीं आपका? अगर मैं संतरा और किन्नू खा लूँ, तो मेरे को तंद करता है, यहनि कि ठीकार यह नहीं लगती हैं, अच्छा, हाँ, हाँ, हजम करता है, संतरा और किन्नू लीबू हजम करता है, ठीकार अगर एक दो बार आ जाती तो कोई बात नहीं है, इसका काम हाजमा है, क् बहुत ज्यादा है तो पिर इलाज भी है इसका अच्छा यह जो लहसन का लोग समझ नहीं पाते लहसन एक लीटर जूस निकालना है या लहसन चील के उसको इतना बारिक पीस लें कि वो एक किलो के करीब हो चाहे वो ग्राइंडर में पीस है या कुछ भी पीस है आज कल तो सकते हैं एक किलो का एक किलो ही आप अगर पीस दे तो फिर उजूस निकालने की ज़रूत नहीं बारिक हो जाए बस वो बारिक के तरल पदार सा हो जाए वो और फिर इनको मिला कर आप तीन तीन चमच दो तीन बार दिन में खाने के बाद लिया करें दुनिया का अच्छे न किलाता है अरब में जैतुन का सिर्का पैदा होता है लेकिन यहां पर लोग इसको बनाते हैं तो कोई गन्ने का सिर्का डाल देता है इसमें कोई अंगूर का डाल देता है कोई जामन का डाल देता है तो कोई सेप का डाल देता है तो वो काम करें तो अधूरा करें यह पूर